फिल्म Padmaavat की शूटिंग के दौरान से ही Ranveer Singh और Shahid Kapoor के बीच का कोल्ड वॉर जग जाहिर है, लेकिन हाल ही में Shahid Kapoor के एक बयान की वजह से बी टाउन अपसेट है। क्या कहा था शाहिद ने और अब क्या कहता है बी टाउन, आइए बताते हैं आपको। नमस्कार, मैं हूं अभिषेक, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel FilmiBeat पर। बात चल रही है Shahid Kapoor और Ranveer Singh के कोल्ड वॉर के बारे में। हाल ही में एक इंटरव्यू के दौरान Shahid Kapoor साहब ने कह दिया था कि वो अलाउद्दीन खिलजी का किरदार Ranveer Singh से बेहतर निभाते। बस उसी के बाद से बॉलीवुड के कई इंसाइडर्स अपनी अपनी प्रतिक्रिया दे रहे हैं और प्रतिक्रिया में लोग ये भी कह रहे हैं कि शाहिद रणवीर से इनसिक्योर हैं। जब से फिल्म Padmaavat की शूटिंग हुई है तब से ही वो इनसिक्योर है रणवीर से, इसी वजह से वो इस तरह की बात बोल रहे हैं। हालांकि उन्होंने ये भी कहा कि इन सब चीज़ों की शुरुआत Ranveer Singh ने ही की थी, जब उन्होंने एक शो में कह दिया था कि वो फिल्म कमीने में शाहिद से ज़्यादा अच्छा रोल प्ले कर सकते थे। और इसी बात को कोट करते हुए हाल ही में Shahid Kapoor से जब पूछा गया था खिलजी के किरदार के बारे में, तो उन्होंने कहा कि Sanjay Leela Bhansali की फिल्म Padmaavat में खिलजी का किरदार कौन नहीं निभाना चाहेगा। जैसा कि रणवीर ने कहा कि वो कमीने में मुझसे बेहतर रोल करते, मुझे भी लगता है कि मैं अलाउद्दीन खिलजी का किरदार Ranveer Singh से बेहतर करता। पर जनाब ये बात रास नहीं आई बी टाउन इंसाइडर्स को, यानी कि बॉलीवुड के कई सेलिब्रिटीज को। इसीलिए उन्होंने भी कह दिया कि जब से Padmaavat की शूटिंग चल रही है Shahid Kapoor Ranveer Singh से इनसिक्योरिटीज फील कर रहे हैं। बहरहाल आपको बताते चलें कि फिल्म Padmaavat बॉक्स ऑफिस पर ताबड़तोड़ कमाई कर रही है। इस फिल्म में Shahid Kapoor महारावल रतन सिंह के किरदार में है, वहीं पर Ranveer Singh साहब अलाउद्दीन खिलजी के किरदार में है। और सबसे बड़ी बात यह है कि इस फिल्म में Ranveer Singh की एक्टिंग को, अलाउद्दीन के किरदार को बहुत ही ज्यादा तारीफें मिल रही है। अब ऐसे में इनसिक्योरिटीज तो बनती है। FilmiBeat के इस वीडियो में इतना ही। बॉलीवुड और टेलीविजन की दुनिया से जुड़ी ऐसी ही अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल FilmiBeat को।